नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले सात आठ दिनों से लगातार किसान जो हैं वो दिल्ली के चारों सीमाओं पे बैठे हुए हैं और वो सरकार से एक ही मांग कर रहे हैं कि ये जो किसान विरोधी कानून है उन्हें वापस लिया जाए। इस मुद्दे पर और बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं हन्नान मोल्लाह, जो All India Kisan Sabha के महासचिव हैं और साथ ही साथ ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी के एक मुख्य सदस्य भी हैं। हन्नान दा, तो पहला सवाल ये है कि ये जो आपकी जो आज टॉक्स हैं उसमें आप क्या-क्या डिमांड करने जा रहे हैं, क्योंकि जैसा हमने लगातार हम पेपर में पढ़ रहे हैं कि तीन मुख्य डिमांड है, वो क्या-क्या है?
हमारा ये एक ही डिमांड है, तीन डिमांड तो बाद का है, एक ही डिमांड है और उन डिमांड में सारे किसान संगठन यूनानिमस है। वो है छः महीना से हम उठा रहे हैं कि ये तीन कानून किसान विरोधी है, इसको वापस लो। और दो कोई, कोई, कोई एजेंडा नहीं है। ये वापस लेने के बाद other issues can be discussed, but this is the first agenda. First agenda is to be repealed by the government, this three anti-farmers act. That is our demand. Today's meeting also will go.
तो ये सरकार कह रही है कि ये जो मंडी ख़त्म होने की बात हो रही है, एमएसपी की बात हो रही है, ये सब कुछ वाजिब नहीं है। तो आखिर जो किसान संगठन है वो ये डिमांड उठा क्यों रहे हैं?
ये बात ये जो बोल रहा है सरकार वो सही नहीं है, ये झूठ बोल रहा है। वो अभी बोल रहा है कुछ जगह नहीं है तो क्यों अमेंडमेंट बोल रहा है? उसका कानून परफेक्ट है तो क्यों बोल रहा है सात आठ जगह अमेंडमेंट करेंगे? पहले तो बोलता बात ही करेंगे नहीं, पहले बोलता अंदर आने नहीं देंगे, पहले बोलता एक जेल खाना बनाए वहाँ जाओ। किसी में जब काम नहीं हुआ, लाखों किसान जब आने लगा, तब सरकार समझ गया कि इसमें संभव नहीं है, तब डिस्कशन में आया। डिस्कशन के आने के बाद कोई एजेंडा नहीं है। आप किसको दावत करेंगे, कोई मेनू तो रहेगा। हम लोग पूछा क्या, क्यों हम लोग बुलाया, आप बताओ। सरकार के पास कोई बात नहीं है, नहीं आप बोलो तो हम बोला हमारा बात, ये हमारा बात है, तीन कानून और इलेक्ट्रिसिटी बिल ये एंटी फार्मर्स है, ये हमारा किसान के लिए मौत का परवाना है, ये हम स्वीकार नहीं कर सकता। इसको ए टू जेड खराब है, थोड़ा बहुत खराब होता तो संशोधन हो सकता, जब पूरा ही जब खराब है इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, इसलिए इसको संपूर्ण रूप से रिपील करना है।
अगर संक्षेप में आपसे पूछें कि क्या-क्या मुख्य प्रॉब्लम्स हैं इन बिल्स के साथ, तो क्या वो आप बता सकते हैं?
ये जो, जो प-, परसेप्शन है इसका कि किसान बहुत मजबूत हो गया, सब ताकतवर हो गया और ये अदानी अंबानी के साथ बराबरी से बार्गेनिंग करके जीत सकता, ये impossible. 86% farmers small farmers and they cannot bargain with this powerful, you know, any agreement, powerful people always impose their condition, that is always uh, implemented. Poor section, weaker sections argument never works. And they are saying it will happen. This mandi system, their mandi system is there, and they are side by side, they are going to open private mandi. And private mandi will be uh, opened by this corporate. Eh? So there will be very big show, air condition and everything show, attraction. So they will show these are the better. And in that way, gradually, government mandi have to pay tax for the government. This mandi will have no tax. They will do whatever they like and they exploit it. That is the things that this mandi system, that it will not, gradually the mandi system will be finished.
Finish.
And they are saying they can stay outside. 63% of the commodity are sold outside. It's already there. What is they talking about? Say selling to for to the outside. बाहर तो मंडी के बाहर भी बिकता है तिरसठ परसेंट से ज़्यादा। तो ये जो परसेप्शन है ये झूठ है। वो समझता है किसान समझते नहीं, ये लोग समझते हैं ठंडा घर में बैठ के सब समझते हैं, तो ज़िंदगी में खेती देखा नहीं, ये खेती कैसा करना, खेती के क्या समस्या है, ये करते हैं। तो जो ज़िंदगी आज सोचो, ये जो नवउदारवादी नीति लाने के बाद सारे सेक्टर कोलैप्स हो गया, प्रोडक्शन सेक्टर। उसके बावजूद भी agricultural sector improved without government help, without any package, without any new law. What they will give this new law? We are surviving. Only we want, you need, we need some protection of the government, because we, we are weaker party. We need protection. But all the three acts removed all the protection to the farmers. And if farmers' protection goes, they cannot compete with the co-, uh, corporate houses. That is the main problem.
अगर हनंदा ये मुख्य बात अगर पूछें कि इतने बड़े जो मास मोबिलाइजेशन है वो किस तरीके से हुआ? 30 से ज़्यादा संगठन पंजाब से हैं, AIKSCC भी इसका हिस्सा है, दो सौ, दो सौ से ज़्यादा संगठन वहाँ पे हैं, तो ये बड़ा मोबिलाइजेशन कैसे किया गया?
250 संगठन है, अभी और आएगा। ये सब संगठन जो किसान ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब आ रहा है धीरे धीरे। जब हम छः महीना पहले AIKSCC ये मूवमेंट शुरू किया था, और ये हम जब जिस दिन ऑर्डिनेंस हुआ था, हम उस दिन बोला था किसान को ऑर्डिनेंस जलाओ। हजारों जगह में किसान पूरा देश में ऑर्डिनेंस जलाया था। तब से हम बोल रहा ये किसान विरोधी ऑर्डिनेंस, इसको विड्रॉ करो। गवर्नमेंट सुना नहीं, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होता सुनते हैं, ये फैसिस्टिक गवर्नमेंट है, they do not listen to the people's voice, सुना नहीं, तो उसको आगे बढ़ाया, फिर ऑर्डिनेंस को कानून बनाया, तब भी हम प्रोटेस्ट किया, प्रोटेस्ट चल रहा था, कभी हमसे बात नहीं किया, हमारा क्या दुख दर्द है सुनने के लिए तैयार नहीं, फिर पास कर दिया ज़बरदस्ती, कैसे गुंडागर्दी करे पास किया पार्लियामेंट के मिसयूज करके, फिर इम्प्लीमेंट शुरू कर दिया। हम बोला भाई इम्प्लीमेंट करने के बाद पहले तो बात करो, वो भी बात नहीं किया। जब हम बोला हमारा आंदोलन करेंगे तो बोले तुमको आने नहीं देंगे। हरियाणा में क्या बोलता है, सील कर दिया बॉर्डर। आज़ादी का बाद कोई स्टेट आज तक दूसरे स्टेट के बॉर्डर सील किया है? ये हिंदुस्तान पाकिस्तान जैसा बॉर्डर है, ये दुश्मन आ रहा है क्या? पंजाब का किसान का हक नहीं है अपना राजधानी में आके अपना बात कहने का? तो ये सब जो किया वो मगर किसान के सामने टिका नहीं, किसान आगे बढ़ गया। और उसके बाद धीरे धीरे जब किसान आ रहा है बैठ गया। अभी किसान कुछ बिना लेके नहीं जाएगा, किसान भी बिना कुछ अचीवमेंट के लिए नहीं जाएगा। अभी पहले जब आना शुरू हुआ था तब सोइंग सीजन शुरू हुआ था, कम आ रहा था। अभी सोइंग सीजन धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, ज़्यादा कुछ जगह हो भी गया। तो मोर किसान जितना फ्री हो रहा है वो मोर किसान, वो ज़्यादा से ज़्यादा किसान आने लगेंगे। तो हमारा इस सरकार हमारे साथ गद्दारी करे, गुंडागर्दी करे, किसान इसको सहेंगे नहीं, इसके खिलाफ अपना प्रतिरोध जारी रखेगा।
हरियाणा सरकार का कहना है कि ये मुख्यतः जो है वो पंजाब के किसानों का डिमांड है और इसलिए शायद उन्होंने पहली बार केवल पंजाब के संगठनों को बुलाया था। मीडिया में अगर देखें तो अलग-अलग तरीके की बात हो रही है, अलग-अलग नाम बुलाए जा रहे हैं किसानों के। इसके बारे में क्या कहना है आपका?
ये तो बहुत सोचे समझे प्रोपागंडा है। सरकार और Godi Media मिलके इस आंदोलन को दिखाने का कोशिश कर रहा है कि सिर्फ पंजाब का आंदोलन है। इस आंदोलन में पंजाब जरूर सामने है, मगर पूरा देश का आंदोलन है, भारत का आंदोलन के हिस्सा है पंजाब और वो सामने है। इसका मतलब नहीं है भारत नहीं है, भारत के आंदोलन नहीं है। ये जो दिखाने का कोशिश हो रहा है। आज समझो 9 अगस्त इसके खिलाफ जेल भरो हुआ, तो 600 जिला में जेल भरो हुआ, लाखों किसान जेल भरो किया। तो पंजाब हरियाणा के बाहर जो जेल भरो हुआ वो कौन किया? वही पंजाब हरियाणा का किसान किया। उसके बाद जब 5 नवंबर पूरा देश में रास्ता जाम हुआ, लाखों लोग पूरा हिंदुस्तान में रास्ता जाम किया, वो हुआ। फिर 25 सितंबर जब कानून पास हो गया, जब हमको रेजिस्टेंस को आह्वान किया था 25 सितंबर, पूरे हिंदुस्तान में हम बंद का कॉल नहीं दिया था, वर्चुअल बंद हो गया। पूरा हिंदुस्तान में करोड़ों किसान पार्टिसिपेट किया, पंजाब हरियाणा के छोड़ के बाकी देश को किया। तो आज जो हुआ ये झूठ प्रचार हो रहा है। फिर आज जो 26 नवंबर जो पूरा देश में ग्रामीण भारत बंद हुआ, 17-18 जिला में ग्रामीण बंद हुआ, तो कौन किया? तो ये जान जानबूझ के इसको दिखाने का कोशिश हो रहा है ये पंजाब का आंदोलन है, देश का नहीं है। ये हमें ऑल इंडिया मूवमेंट को सरकार स्वीकार करना नहीं चाहता है, जबकि ये आंदोलन 6 महीना से ये इशू लेके AIKS शुरू किया था। 26 जनवरी नवंबर दिल्ली चलो, AIKS का आह्वान था। फिर बाकी नया संगठन आ गया, हम एक मोर्चा और बढ़ा लिया, राष्ट्रीय किसान मोर्चा बन गया, क्योंकि और भी संगठन आए, सिर्फ हमारा नाम नहीं और आया, हम डेमोक्रेटिकली सबको साथ लेके चला। तो ये सरकार का जो एटीट्यूड है ये बहुत ही घिनौना एटीट्यूड है, किसान विरोधी है, जनवाद विरोधी है। ये किसान को बर्बाद करना और कॉरपोरेट को दलाली करना। ये सरकार सिर्फ कॉरपोरेट, जितना कानून है इसका सारे सुविधा कॉरपोरेट को मिलेगा।
किसान से नुकसान है, कॉरपोरेट का बेनिफिट एक एक कानून में दिखाई देगा ये कॉरपोरेट का बेनिफिट होगा। तो कॉरपोरेट को बेनिफिट करने के लिए सरकार एक कानून बना रहा है, किसान नहीं स्वीकार कर सकता।
हन्नान दा, ये आखिरी सवाल है कि All India Kisan Sabha और ये जो पूरा रेजिस्टेंस का मूवमेंट जो है, जॉइंट मूवमेंट वो जो चल रहा है, अगर आज सरकार आपकी बात नहीं मानती है तो आगे का रास्ता क्या है?
आगे काल हमारा मीटिंग हुआ पंजाब सिंघु बॉर्डर में, वहाँ पंजाब का तीस संगठन था, हमारा जो पाँच छः बड़ा फेडरेशन है जो इस आंदोलन में आया, राष्ट्रीय मोर्चा वो था, और और भी पच्चीस तीस संगठन पूरा देश से आया था, यूपी, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, अलग अलग स्टेट्स, बंगाल, सब जगह से आया। So all organisation entirely discuss two hours and they unanimously decided the if the government government हमारा मांग को स्वीकार ना करे, रिपील करने के लिए तैयार ना हो, तो हम वो जो परसों ही बता के आया था अमेंडमेंट मानते नहीं, आज भी अमेंडमेंट पेश करेंगे तो बोला हम तो बोल ही दिया अमेंडमेंट हम स्वीकार नहीं करेंगे, हम एक ही पॉइंट हमारा मांग है, इसको स्वीकार करो। तब दूसरा मांग हमारा है किसान का, एमएसपी का मांग है, पराली जलाने का सवाल है, ये सब बहुत सारे मांग है, मगर ये पहले मांग पूरा हो कि तब दूसरे तीसरे एजेंडा आएगा। जब पहले कोई फैसला नहीं होगा तो आगे बढ़ना मुश्किल है। किसान आंदोलन, किसान आया है इसी बात पे, तीन कानून के बात पे आया है, बिजली बिल के बारे में आया है, इसको पहले फैसला होगा तभी दूसरे इशू एजेंडा चर्चा हो सकता।
और अगर सरकार इन इश्यूज पे नहीं मानती है तो?
हाँ, we will not, हम लोग चले आएंगे बाहर, क्योंकि सरकार पांच बार चर्चा कर रहा है, एक बार भी एजेंडा नहीं दिया। आप किसी को दावत करेंगे तो मेनू रखेंगे, भाई ये खाना है। आज वहाँ मीटिंग हो रहा है, सरकार का कोई एजेंडा नहीं। हम पहले दिन से बोला भाई तुम्हारा एजेंडा क्या है, उसका कोई एजेंडा नहीं, आप बोलो, अरे तुम दावत किया हम क्यों बोलेंगे, मगर सरकार का कोई एजेंडा नहीं है, कोई प्रिपरेशन नहीं है, और खाली इसको टाइम वेस्ट करो। लाखों लोग ठंडा में बैठे हैं, बच्चा बूढ़ा बीमार हो रहा है, तीन लोग मर गया, अमानविक है, मानविकता भी नहीं है जो उसको स्वार्थ में जल्दी जल्दी कुछ व्यवस्था करे, इस सरकार वो भी करने के लिए तैयार नहीं है। तो सरकार का चरित्र जो है एक अमानविक है और गणतांत्रिक है, तानाशाह है और गरीब किसान को ठगाने का है, ये एकदम साफ बात है। इसलिए इसके खिलाफ लड़ाई जारी रहेगा और नया लोग रोज आ रहा है, जितना जितना उत्पादन के कृषि का छुट्टी मिलेगा, काम कम हो जाएगा खेती का, तो लोग बढ़ते जाएंगे। अभी दो जयपुर, दिल्ली और फरीदाबाद उस साइड में थोड़ा कमी था। अभी लोग आ रहा है दो तीन दिन में वो भी पूरा हो जाएगा, लोग पूरा आएगा और लोग इसमें करेंगे। आज हमारा बात यही है, ये सरकार दो बदमाशी कर सकता। एक है शहर को बोलेंगे खाना नहीं आ रहा है किसान के वजह से, तो दिल्ली शहरवासी के साथ किसान को एक द्वंद्व इसका काम ही है डिवाइड एंड रूल, ये करने का साजिश करेंगे। और amit shah जब उतारेंगे उसका एक ही लाइन है, किस लाइन में एमएलए एमपी नेता है, सरकार बदलता है, जानता है, ये भी कर सकता, किसी को कोशिश कर सकता खरीदने का। ये दो लाइन में अभी वो चलेगा। वो जनवादी लाइन उस नहीं है, जनवाद विरोधी लाइन है, किसान विरोधी है, देश विरोधी है। ये हमारा किसानों का ओपिनियन है।
शुक्रिया आनंदा हमसे बात करने के लिए।